बांगलदेश की PM की या त्रकाद दूसरा दिन PM मोदी से हिद्रबाद हाउस में मिली शेक हसीना दोरों देशों के बीच साथ समझौते होने की चर्चा बांगलदेश की PM शेक हसीना और प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के बीच मंगलवार को दिल्ली स्थित हैदरबाद हाउस में मुलाकात हुई आए आपको सुनाते हैं कि इस दौरान पी ए मूदी ने क्या कहा यहरा एक्षरिंसी प्रधान मंत्री शेख हसीना दोनों डेलीकेशन के सम्मानित सदस्य विडिया के हमारे साथी नमस्कार सबसे पहले मैं प्रधान मंत्री शेख हसीना जी और उनके प्रतेंजी बंडल का हार्दित स्वागत करता हूँ पिछले वर्ष हमने बंगलादेश की स्वतंतता की पचासवी वर्ष गाट हमारे डिप्लोमेटिक सबंधों की स्वणजेंती और ब्यंग बंदू शेख मजीवुट रहमान की जन्म स्वताब्दी को एक साथ मनाया था पिछले वर्ष 6 सितंबर को 6 दिसंबर को हमने पहला मैत्री दिवस भी साथ मिलकर पूरी दुनिया में मनाया आज प्रधान मंत्री सेख सिनाजी की आत्रा हमारे आज़ादी के अमरित महोत्सव के गवरान हो रही है और मुझे पूरा विश्वास है कि अगले 25 सालों के अमरित काल में भारत बंगलादेश मित्रता नई उचाईयां छुएगी फ्रेंट्स प्रधान मंत्री सेख सिनाजी के नेत्रूत में बंगलादेश ने उलेख निय प्रगती की है पिशले कुछ सालों में हमारा आपसी सायोगी हर शेत्र में तेजी से बढ़ा है आज बंगलादेश भारत का सबसे बढ़ा डेवलप्मेंट मार्टनर और शेत्र में हमारा सबसे बढ़ा ट्रेड पार्टनर है हमारे घनीष्ट सांस्कृति और पीपल टू पीपल समंदों में भी निरंतर बृद्धी हुई है आज प्रधानमत्री सेख हसेना जी और मैंने सभी द्रीपक्षिया, शेत्रिया और अंतराष्टिय मुद्धों पर व्यापक चर्चा की हम दोनों का मानना है कि कोवीड महामारी और हाल के वैश्विक गटनाक्रम से सीख लेकर हमें अपनी अर्थेववस्ताओं को और मजबूत बनाना होगा हमारे बीच कनेक्टिविटी के विस्तार से और सीमा पर ट्रेड इंफ्रासेक्टर के विकास से दोनों अर्थेववस्ताओं एक दूसरे से और अधिक जुड़ेगी एक दूसरे को सपोर्ट कर पाएगी हमारा द्वीपक्षिय व्यापार तेजी से बढ़ रहा है बांगलादेश के निर्याद के लिए आज भारत पूरे एशिया में सबसे बड़ा मार्केट है इस व्रुद्धी को और गती देने के लिए हम द्वीपक्षिय कॉम्प्रिहेंसिव एकॉनोमिक पार्टर्शिप एग्रिमेंट पर सिग्र चर्चा शुरू करेंगे हमने आईटी, अंत्रीक्ष और नुकलियर एनर्जी जेसे सेक्टर में भी सहयोग बढ़ाने का निश्चे किया जो हमारी युवाँ पीडियों के लिए रूची रखती है हम जलवायू परिवर्तन और सुन्दर्बन जैसी साजा दरोहर को समरक्षित रखने पर भी सहयोग जारी रखेंगे फ्रेंट्स, उर्जा की बढ़ती किमत यहीं, इस समय सभी विकासिल देशों के लिए चुनवती पेश कर रही है आज मैत्री थर्मल पावर प्लांट की पहली यूनिट के अनावरन से बंगला देश में एफ़र्डेबल बिजली की उपलबतता बढ़ेगी दोनों देशों के बीच पावर ट्रांस्विशन लाइनों को जोड़ दे पर भी उप्योगी बाचित चल दही है रुप्षान नदी पर रेल्वे ब्रीज का उधातन कनेक्टिविटी बढ़ाने के दिशा में एक उलेख लिये कदब है यह ब्रीज भारत की लाइन ओप क्रेडिट के तहट खुलना और मौंगला पॉड के बीच बनाई जा रही नई रेल्वे लाइन का एक भात्वपुन हिस्सा है बांगला देश के रेल्वे सिस्टेम के विकास और विस्तार के लिए भारत हर प्रका सहीयोग जारी रखेगा ऐसी 54 नदिया है जो भारत बंगला देश सिमा से गुजरती है और सदियों से दोनों देशों के लोगों की आजीविका से जुड़ी रही है ये नदिया इनके बारे में लोग कहानिया लोग गीत हमारी साजा सांस्क्रितिक विरासत के भी साक्षी रखे आज हमने कुश्यारा नदी से जल बटवारे पर एक महत्वकून समझोते पर हस्ताक्षक किये इससे भारत में दक्षिर असम और बंगला देश में सिलहट छेत्र को लाप होगा फ्लर्ड मिटिगेशन के समन में सहयोग बढ़ाने पर भी मेरी और प्रधानमद्र सेख सेनाजी के उप्योगी बातचित हुई है भारत बंगला देश के साथ रियल टाइम आधार पर बाढ़ समंदिट डेटा साजा करता रहा है और हमने डेटा शेरिंग के अवरित अवधी को भी बढ़ाया है आज हमने आतंगपारो और कट्टरबाद के खिलाप सहयोग पर भी जोड़ दिया 1971 की स्पिरिट को जीमंत रखने के लिए भी यह बहुत आवशक है कि हम ऐसी शक्तियों का मिलकर मुकाबला करें जो हमारे आपसी विश्वास पर आगात करना चाहती है दोनों के बीच साथ समझोते होने की खबरे हैं बता दें भारत के दौरे पर आई बांगलदेश की प्रधान मंत्री शेख हसीना सूमवार को दिल्ली पहुंची थी उनका एरपोर्ट पर भव्यरूप से स्वागत किया गया इसके बाद पीम मुदी ने उन्हें मंगलवार को उराष्टपती भवन में रिसीब किया शेख हजीना आच सतंबर तक भारत के दौरे पर रहेंगी कि प्रिढशे ही मैं मुदी और इसनौनी प्रजेक्षी और प्रेष सेख का एर एंने खिना वार्द आच लुटाई यहीं इको उन्याची नेची नेच्टी अन्याची टूर्दी मिल्याची यहींज आवार को पर एंदानी सूपनी टली एंग मुदी ऐसेराएं पर आवे प्रटाइ प्रटी तो चाथुछ अज़र्ण वीडियाी ट्रजए अजय टेजि ट्यसक्थोष कर देड़े का अजय अजयुछा का अजयुछ है कि अधुछ के अध्यक अधुछ भैप्ट का अम्रित महात्षवार्ण शाप ट्यां एंगाज। इंदियाया का मन की अधुछ। ी धिए वी अंडी बोड़ में वेतार बोर्साइ एंडेने अध्मानिर्बर का ट्रूर्मु अथी धर्मु इनाजिर मोड़ाद टोड़ाब। प्रुट्फुल दिस्कॉशन, the outcome of which will bring benefits to the peoples of both the countries. We held the meeting in a spirit of close friendship and cooperation. We discussed a wide range of bilateral issues to take forward our relationship in the days ahead. We focused on possible ways to materialize our commitment and accommodate each other's priorities in a mutually beneficial manner. Connectivity, trade and commerce, investment, water resources management, security, border management and lines of credit are some of the areas we discussed. We are grateful for the valuable support extended by government and the people of India in the Great War of Liberation of Bangladesh in 1971, which was a watershed moment of our bilateral relations. Since then Bangladesh-India ties are encored in shared history and culture, mutual trust and respect. Long-standing friendship and continued cooperation. I appreciate Modiji's visionary leadership that continues to provide added momentum to our bilateral relations. I return that India is the most important closest neighbor for Bangladesh. Bangladesh-India bilateral relations are known to be a role model for neighborhood diplomacy. Noting that over the last decade, both the countries have achieved remarkable progress in a number of areas. Our sister is the main concern. We have meting the extraordinary algunos members of your behalf as the Knights of the Government. झाल